Zee5 app download करें और देखें पूरे एपिसोड बिल्कुल फ्री।
तुम्हें होश आ गया? अब कैसा लग रहा है?
मैं ठीक हूँ बेटा।
Thank you. ऐसे क्या देख रही हो इन्हें? ये यशोदा मैडम है और ये बहुत अच्छी है। इन्होंने ही तुम्हारा बेड तुम्हें वापस दिलाया और इलाज भी दोबारा से शुरू कराया।
पर क्या कर रही है आप?
Thank you Yashoda madam, आपने मेरी माँ को बचा लिया।
क्या कर रहे हो तुम? हाँ? चुप हो जाओ, भगवान सब ठीक कर देंगे।
यशोदा मैडम भगवान नहीं होते।
कृष्णा ऐसे नहीं बोलते, सॉरी बोलो।
नहीं, मैं भगवान को कभी सॉरी नहीं कहूँगा। भगवान से अच्छी तो यशोदा मैडम है, दिख भी रही है और तुम्हारा इलाज भी करा रही है।
सॉरी यशोदा मैडम, वो मेरी बीमारी की वजह से।
समझ सकती हूँ। आपके पति कहाँ हैं? तुमने कुछ खाया?
मुझे भूख नहीं है।
लेकिन हमें तो चाय पीनी है भाई, है ना माला बहन? और हम तभी चाय पियेंगे जब तुम कुछ खा लोगे। ये लो, कैंटीन में जाओ, कुछ खा लो और हमारे लिए चाय लेके आओ। भागो। अरे नहीं नहीं, लेटे रहो।
कृष्णा को मैंने अकेले ही पाला है मैडम।
ओह, मतलब वो नहीं रहे। वो है?
कहाँ है? उन्हें आपके साथ होना चाहिए इस वक्त।
किस्मत ने हमें बहुत पहले ही अलग कर दिया। असल में हमारी शादी ही नहीं हुई। कृष्णा मेरी और उनकी प्रेम की निशानी है।
ओह, दोनों के प्रेम की निशानी है ना, तो वो कहाँ है?
वो इसी शहर में है। मैं तो यहाँ कभी नहीं आती। अपनी बीमारी से मजबूर होकर मुझे यहाँ आना पड़ा। कहीं मुझे कुछ हो गया तो मेरा कृष्णा अकेले पड़ जाएगा।
कृष्णा ने देखा नहीं है कभी उन्हें?
नहीं, वो देखना भी नहीं चाहता। वो अपने पिता से नफरत करता है। उसने तो उनकी तस्वीर तक देखने से इनकार कर दिया।
जो बाप इतने सालों तक मिलने भी नहीं आया, बच्चा क्यों मिलना चाहेगा उससे?
और इसमें उनकी कोई गलती नहीं थी। उनका परिवार नहीं माना।
प्यार परिवार से पूछ के किया था? आप मुझे उनका नाम और पता दे दीजिए, मेरी संस्था है, मैं मोर्चा खुलवाती हूँ।
नहीं नहीं नहीं, प्लीज प्लीज ये सब बिल्कुल मत करिएगा।
हद है, जिस इंसान ने आपका जीवन बर्बाद किया, आपको इस हाल तक पहुंचाया, आप उसी के बारे में सोच रही हैं? ये सोचिए, अगर आपको कुछ हो गया तो कृष्णा का क्या होगा?
इसीलिए तो आई हूं मैं यहाँ। आते ही मैंने उनको चिट्ठी भी भेज दी। आपसे कुछ जरूरी काम है। मेरे पास समय बहुत कम है। सरकारी अस्पताल के महिला जनरल वार्ड में हूँ। हो सके तो आकर मिलना। कभी आपकी माला।
पर जब वो इतने सालों बाद आई है, कोई तो वजह होगी, तुझे पता लगाना चाहिए।
मैं क्यों पता लगाऊं? उसने पता लगाया कि मैं कैसा हूं, किस हाल में हूं? लगाया? देख यार मनोज, माला मेरा बीता हुआ कल थी जिसकी वजह से मैं अपना आज बर्बाद नहीं कर सकता। यार मेरा एक परिवार है, एक बेहद मोहब्बत करने वाली बीवी है, दो बच्चे हैं।
मैं नहीं मिलूंगा।
पर वो हॉस्पिटल में उसने लिखा है कि वो बच नहीं पाएगी। इंसानियत के नाते ही सही तुझे उससे मिलना चाहिए। क्या पता तेरी मदद चाहती हो, तुझसे माफी मांगना चाहती हो। और अब तो 10 साल हो गए यार, उसका खुद का परिवार होगा। अगर उसकी हालत ऐसी नहीं होती ना तो मैं तुझे बिल्कुल उससे मिलने के लिए नहीं कहता।
क्या यशोदा को पता चल गया तो?
कैसे पता चलेगा? कैसे?
कैसी बात कर रहा है? आधा शहर मुझे जानता है, किसी ने देख लिया तो? यार यशोदा झूठ नहीं सहन कर सकती और सच कहने की मेरे अंदर हिम्मत नहीं है।
तू वकील है यार, हॉस्पिटल में जाना तेरे लिए प्रोफेशनल बहाना हो सकता है। I am sure तू अपने अतीत के पन्नों को बंद करना चाहेगा।
Zee5 app download करें और देखें सारे एपिसोड्स बिल्कुल फ्री।